हेलो दोस्तों वेलकम टो मैं हीट्रोग चनल आई है मजराज प्रजापती क्या दोस्तों आपके चल पर 1000 सबस्कबर पूरे हो चुके हैं 4000 गंडे का वोस्ट टैम भी पूरा हो चुका है आपने अपने मॉनेटाइज़न को अंडर रिवीव में बेज दिया और आपको मेल आता है कि आपका मॉनेटाइज़न हो गया है डिसेबल और उसका रिजन एक ही है यू है और यही प्रोब्लम सब लोगों को आ रही है कम से कम मुझे 500 से ज़्यादा यही मैंसर डम किये गए है कि भाई मेरा एडसन डिसेबल हो चुका है और उसका एक ही रिजन है कि यू है अल्रेडी हैवन एडसन से अकाउं और मैं इस टॉपिक पर कम से कम 7-8 दिन से काम कर रहा हूं सबसे पूछ रहा हूं और मुझे सॉलिशन नहीं मिला लेकिन फिर भी मैंने इसके अंदर डीप में गुसके मैंने काम किया और मेरे एक सब्सक्राबर है जिनके चैनल पर 9000 सब्सक्राबर हैं और उनकी चैनल को मैंने देखा उनने मेरी इंस्टाग्राम पर बात किया और उनने मुझे बोला किया जबाई मेरा मॉनिटाजिशन डिसेबल हो चुका है प्लीस मेरे मॉनिटाजिशन को इनेबल कर दो कि आपको कैसे आपके monetization को जो disabled हो चुका है उसको बापिस enable कैसे करना है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना time waste किये दोस्तों जैसे कि मैं अपने laptop की स्क्रीन पर आ चुक हो और आपको भी दोखें यहां यासी problem आ रही होगी यहां लिखा हुआ monetization on this account has been disabled तो यह सबको problem आ दी जितने भी creator सब यही mail देखके मुझे message करते हैं तो दोखो एक email और हमारे पास email में यह वाला email आता आप देख सकते हो कि you already have an adsense account इसका मतलब क्या होता है कि आपके पास already एक account है जो आपने दूसरे number और वही number एक account और बना लिया है यानि इसका mistake क्या होता है कि आपका already एक account होता है वही number तो आप दूसरे account वही number खोल लेते हो तो आपको यह problem होती है और आपको छोटी सी email ID दिख रही है, यह email ID आपको बताती है, कि यह नाम पर आपका already एक AdSense account है, अगर आपको यह वाली email ID याद है तो आप इस पर login करकर आप अपना account को यहां link कर सकते हो, अगर आपके पास यह email ID नहीं है, अगर आप password भूल चुके हो, तो इसको cancel करके आप दूसरा active email ID को, यहनि active Google AdSense को अपनी YouTube चैनल के साथ link कर सकते हो, तो अभी हम आपको बता देते हैं, हमारे पास email ID नहीं है, भूल चुके हैं, तो हम अभी क्या करेंगे, एक active AdSense को यह YouTube के साथ करने वाले है link, तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यह देखो YouTube account, ज जो बिल्कुल active है, इसको मैं refresh करके भी आपको दिखा देता हूँ, यह देखो मेरे पास account है, पूरा भी active हुआ है, तो ठीक हम इस account को क्या करेंगे, अपनी channel पर करेंगे link, फिर आप beta studio में जाओगी, तो आपके सामने यह वाला option मिलेगा, तो इसको हम एक बार refresh कर लेते हैं refresh करेंगे, तो आपके सामने यह वाला option खुल की आजाएगा, बिदे को refresh हो जाएगा, तो आपको यह वाला option खुल की आएगा, अगर आपके channel पर 1000 सब्सक्राइबरों 4000 घंटे का वाश टाइम पूरा नहीं है, तो आपको यह वाला option नहीं देखेगा, आपको लिखा हुआ आ आपके सामने यह pop-up फुल जाएगा, इस pop-up में आप जैसे click करोगे तो आपके सामने तीन option पूछेंगे, yes, I have an exiting account, दूसरा पूछेंगे, no, I don't have any exiting account, और तीसरा होता है, I don't know, लेकिन हमारे पास अगर adsense account है, तो मैं yes, I have पर click करना है, अगर हमारे पास account नहीं है, तो यह click करूँगा, अभी हमको आगे की process में ले जाएगा, अभी तो को आगे की process ले जा रहा है, अब हम यह Gmail ID पूछेगा, कि आपका कौन से account पर आपको active करना है, तो यह वाला active है, तो यह वाला active है, तो यह वाला active हमको कर लेना है, login, इसके पर हम login करेंगे, login करने के बाद, यह पर आपको यह कर देना है, link, फिर नीचे आपको accept association पर कर देना, click, जैसे accept association पर आपको click करोगे, तो यह आंगी की process को लेके चला जाएगा, फिर आपको redact का mail आएगा, तो आपको यह थोड़ा minute वेट कर लेना है, तो यह लिखा हुआ है, within few seconds आपको यह वेट कर लेना है, automatic search हो जाएगा, automatic search होने के बाद, आपको back YouTube studio पर लेके जाएगा, यहां देखो हमारा searching शुरू हो चुका है, यह back हमको सीधा YouTube tab पर लेके जाएगा, तो आपके सामने देखो, पहले error आ रहा था, अब देख सकतो, यहां first number भी complete हो गया है, और यह second number भी complete आपका हो चुका है, you have successfully linked and adsense account, यह वाला आपका link हो चुका है, और आपका channel देख सकतो, get review, आपका adsense channel review में चला चुका है, finally आपका channel review में चला गया है, और आप जैसे इसको बाविस refresh करोगे, तो आपके सामने यह आएगा, और आप देख सकते हो, मैं बाविस refresh कर दे रहा हूँ, एक बार refresh है, आपका monetization has been, account disabled दिखा रहा है, क्योंकि अभी यह number process में चल रहा है, इसको एक दो बार रखोगे, और एक देट घंटे के अंदर अंदर आपका यह adsense successfully, आपको disable लिखा हो, disable की जगा, आपको यह under review में चला जागा, बस आपको थोड़ा wait कर लेना है, होने के लिए आपक आपको यह एक घंटा भी ले सकता है, और ना होने के लिए आपको 12 गंटे तक आपको wait करना होगा, लेकिन आपका finally successfully यह add हो जाएगा, क्योंकि आपका यह problem है, आपको देख सकते हो, यह आपका successfully यह link हो चुका है, अगर उम्मित करता हूं दोस्त, आपको वीडियो पसंद है, यह कि देखो मैं वीडियो बनाते बनाते कम से कम मुझे साथ महर आठमा दिन हो चुका है, क्योंकि मैं इस टॉपिक पर कम से कम साथ नाठ दिन से काम कर रहा हूं, कोई solution नहीं आ रहा था, लेकिन finally मैंने इसका solution निकाल दिया है, अगर आपका addson disable होता है, कोई भी आपक करता हूं, वीडियो अच्छी लगयों को अच्छी लोगों लाइक, कमेंट, सेर जरूरू कर देना और हमारे चैनल पर जो भी लोग नहीं आए, चलो को सब्सक्राब करके, बैल आइकन जरूरू दपादेना, चलिए मिलता है वीडियो में जब तक लिए जैहिल और वन्दे मत्रम